हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, सबसे पहले आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल StudyIQ IAS पर। दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने कल अपनी एक नई श्रृंखला शुरू की थी आधुनिक भारत का इतिहास उत्तर लेखन अभ्यास के माध्यम से, इसमें दोस्तों हम लोग आईएएस मुख्य परीक्षा पर विशेष तौर पर फोकस करेंगे, क्योंकि ध्यान रखना UPSC का जो या आईएएस का जो एग्जाम होता है, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा या साक्षात्कार का, तीनों ही स्तर पर इंटरव्यू के लेवल पर सभी तरह सभी स्तर पर ध्यान रखना कंसेप्चुअल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जनरली आप लोगों ने फैक्चुअल पोर्शन तो काफ़ी पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा होगा तो भी आप पढ़ सकते हैं इतिहास के संदर्भ में, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर मैं आपको चाहूँगा कि एक नई तरीके से उत्तर लेखन की श्रृंखला में आपको डिस्कस करूं, जिसमें आपके सारे कंसेप्ट भी क्लियर हों और क्वेश्चंस भी हों। इसमें मैंने कल आपको बताया था कि इसमें हम जो क्वेश्चंस लेंगे वो क्वेश्चन आपके दो तरीके के होंगे। एक प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं वो भी होंगे, प्लस एक्सपेक्टेड जो आ सकते हैं उन क्वेश्चंस को भी हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए इसमें हम लोग आज बात करते हैं अपने उत्तर लेखन की, आधुनिक भारत के इतिहास की उत्तर लेखन अभ्यास के माध्यम से, ठीक है ना। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं और इसमें देखेंगे दोस्तों, तो सबसे पहले आप लोग जो व्यक्ति अब मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं, जो मुझसे जुड़ना चाहते हैं, वो जुड़ सकते हैं। ये मेरा कोड है जिसके माध्यम से आप कोई भी कोर्स परचेज करते हैं StudyIQ चैनल पर, ठीक है ना। तो इस कोर्स को, कोड को लगाने के बाद दोस्तों आप अच्छे से उसमें अच्छा खासा डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखना। और ये मेरा टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और मेल आईडी है जिसको आप जोड़ कनेक्ट करके मुझसे जुड़ सकते हैं और किसी भी तरह की पढ़ाई लिखाई से संबंधित कोई भी क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हैं मुझसे, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। और ये मेरा बारकोड है, टेलीग्राम का लिंक है, जिसके थ्रू अगर यहाँ से आप कनेक्ट नहीं कर पाते तो यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो सभी लोग जुड़ गए ना? एवरीबॉडी, मेरी आवाज़ प्रॉपर पहुंच रही है? क्योंकि मुझे सुनाई दे रही है, इसका मतलब आप लोगों तक तो पहुंच रही होगी, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में नहीं पूछा है, लेकिन अभी मैं आपसे बात कर रहा हूं। तो सभी लोग जुड़ जाइए जल्दी जल्दी। और आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को आज से स्टार्ट कर रहे हैं। पहला लेक्चर, कल मैंने केवल एक ब्रीफ आइडिया दिया था कि हम किस तरीके से उत्तर लेखन के माध्यम से मॉडर्न इंडिया को कंप्लीट करेंगे। आज हम उसकी तरफ आगे बढ़ रहे हैं। पहला टॉपिक कवर करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ में, ठीक है, ध्यान रखना। और मैंने पहले ही कहा चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज एक एक क्वेश्चन, एक एक पॉइंट उठाते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले तो आधुनिक भारत के हम इतिहास के सिलेबस को सबसे पहले देखते हैं। मैंने कल भी आपको डिस्कस किया था। इसमें सबसे पहले चर्चा कर रहे हैं 1757 से पहले।
ठीक है ना। और सत्रह सत्तावन से लेकर के अठारह सौ सत्तावन के बीच में ये दो पार्ट हैं। सत्रह सत्तावन से पहले जो चीजें हैं जिसे हम कहते हैं अठारहवीं सदी का भारत, आज का एक टॉपिक जो है सबसे पहले हम इसको जानने की कोशिश करेंगे, ध्यान रखना। और इसमें अठारहवीं सदी के भारत में दो तीन चीजें हैं। एक उत्तर मुगल हैं, या औरंगजेब के मरने के बाद कौन-कौन से मुगल शासक बने, ठीक है ना। दूसरा नवीन राज्यों का उदय, कौन-कौन से नए राज्य उभर के सामने आए, और यूरोपीय कंपनियों का आगमन, ध्यान रखना। ये सारी चीजें इसमें इस समय मौजूद हैं और ये सारी गतिविधियां एक साथ चल रही हैं, ध्यान रखना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसी चीज को लेकर के, और इसमें एक चीज मैं आपको बता दूं कि एक साथ दो घटनाएं हो रही हैं। मैंने कहा था कल आप लोगों से, या तो आधुनिक भारत का इतिहास बिपिन चंद्र की बुक ले लीजिए, या फिर आप पुरानी एनसीईआरटी आप ले सकते हैं। अगर किसी के पास पुरानी एनसीईआरटी नहीं है तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ करके मैं उसे शेयर कर दूंगा पुरानी एनसीईआरटी को, आप उस वहां से इसको प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या ऑनलाइन भी पढ़ सकते हैं। मैं आपको ओल्ड एनसीईआरटी आपको सेंड कर दूंगा, जैसा आप कहेंगे, लेकिन उसके लिए टेलीग्राम चैनल से आप सभी लोगों का कनेक्ट होना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। इस समय ध्यान रखिएगा, हमारा जो टॉपिक है आज का वो है आपका अठारहवीं सदी का भारत, यानी कि सत्रह सौ सात में जब औरंगजेब की मृत्यु हो गई उस समय। और ध्यान रखिएगा, यह टॉपिक तो है ही, साथ के साथ इस समय यूरोप में एक नवीन गतिविधियां सामने आ रही हैं, ध्यान रखना। मैंने कल भी आपको चर्चा की थी, इसमें समझिएगा, एक तरफ है यूरोप और दूसरी तरफ है भारत, ध्यान रखना, ठीक। यूरोप में अगर हम बात करें तो यूरोप में इस समय आधुनिकता का प्रवेश हो चुका है। किसका प्रवेश हो चुका है? आधुनिकता का, का प्रवेश हो चुका है। यानी कि यहां पर जो लोग हैं वो आधुनिक विचारों से लैस होने लगे हैं। आधुनिक विचार जो उनके समाज में, जो उनके अर्थव्यवस्था में, जो उनकी कला संस्कृति में, जो उनकी राजनीतिक व्यवस्था में आ चुका है, यानी कि मूल्यों के स्तर पर वो बहुत आगे निकल चुके हैं और आधुनिकता का प्रवेश हुआ है। सोचिएगा, इटली के पुनर्जागरण से, इस वजह से वहां पर आधुनिकता आई है। और यह आधुनिकता दोस्तों ध्यान रखना कहां कहां पर आई है। यह आधुनिकता आई है उनकी राजनीति में, यह आधुनिकता आई है उनके प्रशासन में, यह आधुनिकता आई है उनके समाज में, यह आधुनिकता आई है उनके अर्थव्यवस्था में, यह आधुनिकता आई है उनकी कला संस्कृति में, कला संस्कृति धर्म में, और यह आधुनिकता आई है उनके विज्ञान में। यानी कि लगभग मानव जीवन के सभी पहलुओं में यह आधुनिक विचार प्रवेश कर चुके हैं, ठीक है ना। ओके, ध्यान रखिएगा। और भारत की कंडीशन क्या है? भारत की इस समय जो कंडीशन है, ध्यान रखना दोस्तों, भारत की कंडीशन है इस समय मध्यकाल की, मध्यकालीन व्यवस्था में प्रभावित है या वहां से ग्रसित है। वहां पर आधुनिकता है और यहां पर मध्यकालीनता है। अभी भी हम पुरानी परंपरा यानी कि सामंती परंपरा में जी रहे हैं। सामंती परंपरा का बोलबाला है, बोलबाला। सोचिएगा, ये दो कंडीशन है, ठीक। अब ऐसे में एक यूरोपीय कंपनी या यूरोपीय कंपनियां भारत में आती हैं और भारत को जीतने का प्रयास करती हैं, और इस क्रम में भारतीय लोग उनका विरोध करते हैं। समझिएगा, एक तरफ यूरोपीय कंपनियां हैं जिन पर आधुनिक विचार हैं और दूसरी तरफ भारतीय शासक हैं जो मध्यकालीन सोच, मध्यकालीन विचारों से ग्रसित हैं, ठीक, ओके। और इस तरीके से देखा जाए तो भारत में 18वीं सदी का जो भारत है, ध्यान रखना, 18वीं सदी का जो भारत है दोस्तों, इस बात को समझिएगा, यही दो विचारों के संघर्ष का भारत, यानी कि संक्रमण के दौर का भारत है। किसका है? संक्रमण के दौर का भारत। संक्रमण किसका? एक तरफ आधुनिक विचार आ रहे हैं और दूसरी तरफ आपके मध्यकालीन विचार हैं, यानी कि आधुनिकता और मध्यकालीनता के संघर्ष का दौर है, कह सकते हैं। आधुनिकता और मध्यकालीन सोच के संघर्ष का दौर है, सोचना। तो ये मैंने एक ब्रीफ आइडिया आपको दिया है, क्या क्या है, कैसे कैसे है। अब यहां पर ध्यान रखना, बात आती है कि आखिर क्वेश्चन क्या बनेगा। सर आप क्वेश्चन तो पढ़ा ही नहीं रहे, मेंस answer_writing आप करा ही नहीं रहे। बेटा अगर उसका बैकग्राउंड क्लियर नहीं हुआ और मैं सीधा पहले क्वेश्चन यानी तोप का गोला दाग दूं तो आप लोग तो वैसे ही मर जाएंगे। तो आप उसको झेल पाओ, उस तोप के गोले की गर्मी, उसके तोप के गोले की गर्माहट, उसकी ताकत का अंदाजा आपको लग जाए, उसको सहन करने की क्षमता तो आपके अंदर होनी चाहिए ना। चलिए इस पर आपको आगे दिखा देते हैं। अब ये दो क्वेश्चन हैं आपके सामने। एक क्वेश्चन है, 18वीं सदी के भारत पर टिप्पणी लिखिए या टिप्पणी कीजिए। Write a comment on the Eighteenth century India, write a comment on India of the eighteenth century. और दूसरा क्वेश्चन है, 18वीं सदी का भारत एक लावारिस जागीर की तरह था जिसके अंग्रेज रिक्त भागी सिद्ध हुए। यानी कि 18वीं सदी का जो भारत था एक लावारिस था, यानी कि उसका कोई वारिस नहीं था, यानी कि उसका कोई प्रमुख शासक नहीं था, सब ऐसे ही पड़ा हुआ था। अंग्रेज आए और उन्होंने उसको अपना लिया, उसको जीत लिया और उसके क्या बन गए, रिक्त भागी, यानी कि जो खाली पड़ा हुआ था उसके भागीदार बन गए और उसको उन्होंने अपना लिया। इस तरह से वो उसको जीत लिया उन्होंने, उसके मालिक बन गए, ऑनर बन गए। ये दो क्वेश्चन है, ठीक है ना। लेकिन दोनों क्वेश्चन में आप एक चीज ध्यान रखिएगा, एक चीज कॉमन है, अंग्रेज कैसे जीते वो बात की बात है, लेकिन इतना पोर्शन देखेंगे, एक तरफ लावारिस जागीर है और दूसरा 18वीं सदी का भारत है जिसमें कुछ भी नहीं कहा गया। तो यहां पर आपको सबसे पहले पहले क्वेश्चन को देखना है, उसके बाद हम बात करेंगे दूसरे क्वेश्चन के बारे में। 18वीं सदी का भारत पर एक टिप्पणी लिखिए। यह बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन टिपिकल भी है, बहुत टिपिकल भी है। आखिर हम इसमें क्या लिखें, पूरा पूछा है। और मैंने जो किताब बताई है उसका पहला चैप्टर अगर आप ढंग से देखेंगे, पहला है या दूसरा है, 18वीं सदी का भारत पूरा का पूरा एक चैप्टर दे रखा है। और ध्यान रखना, मैंने कल आपको क्या कहा था, किसी भी प्रश्न को लिखने के लिए प्रश्न को क्या समझना है, उसकी जो मांग है, प्रश्न की मांग को समझना है कि यह पूछना क्या चाहता है। उस मांग को सोचिए पॉइंट फॉर्म में तैयार करना है, पॉइंट फॉर्म में सारे पॉइंट आ जाने चाहिए, कोई पॉइंट मिस नहीं होना चाहिए, ठीक। तीसरा, उसका क्रमबद्ध तरीके से आपको लिखना है, क्रमबद्धता पर विशेष बल देना है, ये मैंने कल आपको बताया था, ठीक है ना, क्रमबद्धता, ठीक है ना। उसका एक अच्छा निष्कर्ष लिखना है, ध्यान रखिएगा। उसके साथ में उसका सही अच्छा प्रेजेंटेशन भी बनाना है। अगर प्रेजेंटेशन बन जाए तो बहुत अच्छी बात है, प्रेजेंटेशन पर बल देना है, प्रस्तुतिकरण जिसे कहते हैं, ठीक है ना। और उसमें अगर आप तुलनात्मक अध्ययन कर सकें, कुछ और चीजें कर सकें तो मच बेटर है। तो मैंने कल आपको बताया था कि इन चीजों पर आपको ध्यान देना है। और ध्यान रखिएगा, उसकी दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज और, और भी है। बात यह है कि एक प्रश्न लिखने के लिए आपको लगभग 8 मिनट का समय मिलना है। कितना? 8 मिनट का समय, ठीक। और एक प्रश्न शब्द कितने हैं?
शब्द हैं आपके 200 एवरेज, ध्यान रखना 150 से लेकर 250 शब्दों के बीच में लिखना होता है। अब मैं कहूं कि 18वीं सदी का भारत, इसको 250 शब्दों में लिखिए तो सारी बातें आपकी 250 शब्दों में आ जानी चाहिए। अब कहोगे सर 250 शब्दों से ज्यादा हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर 275 शब्द भी हो जाते हैं तो कोई समस्या नहीं है। लेकिन एक चीज सोचिएगा, एक क्वेश्चन अगर 25 शब्द ज्यादा लिख रहे हैं तो इसका मतलब हो गया आपने एक मिनट कम से कम ज्यादा लगा दिया। एक मिनट और 25 शब्द, बात समझना। 20 क्वेश्चन कितना कितने शब्द हो गए? 500, यानी 1000 शब्द आपके बढ़ गए। बढ़ गए कि नहीं बढ़ गए? 25 शब्द से 20 क्वेश्चन में सोचिए आपके कितने बढ़ गए, सोच नहीं गए, 500 शब्द बढ़ गए आपके लगभग। और 500 शब्द का मतलब होता है कम से कम दो क्वेश्चन, और दो क्वेश्चन का मतलब हो गया 16 से लेकर के 20 मिनट का आपका एक्स्ट्रा समय चला गया। सोचना इतने कहां से करोगे, पहले तो 20 क्वेश्चन ही कंप्लीट कर लो। इसलिए कोशिश ये करनी है कि 250 शब्दों से कम में ही आपका उत्तर लिख जाए, ज्यादा ना निकले। और इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सिनॉप्सिस बनाना आना चाहिए। ध्यान रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्वेश्चन की डिमांड के अनुसार पहले पढ़िए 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 पढ़िए, और पढ़ने के साथ साथ सोचते रहिए। जितनी ज्यादा घर पर बैठ के प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपको समझ में आएगा, ध्यान रखना। तो पहले क्या करना है, मांग को समझना है, क्या पूछना चाह रहा है, और फिर उसका क्या करना है, सिनॉप्सिस बनाना है, फॉर्मेटिंग करनी है। फॉर्मेटिंग या हम कह सकते हैं सिनॉप्सिस बनाना। सिनॉप्सिस का मतलब क्या होता है, फॉर्मेटिंग का मतलब क्या होता है, यानी कि हम अपने दिमाग में आज हम पहली बार कागज पर बनाएंगे और लगातार बनाते चले जाएंगे, फिर धीरे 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 क्या होगा, धीरे धीरे दोस्तों ये कंडीशन आ जाएगी कि आप बड़े से बड़े प्रश्न को देखते ही अंदर समझ जाओगे कि हाँ इसमें क्या क्या लिखना है, दिमाग में ही बनने लगेगा, छोटे छोटे पॉइंट में, छोटे छोटे पॉइंट में तुरंत बनना शुरू हो जाएगा। उस पर वर्क करना है, कैसे दिखा देता हूं। ये रहा 18वीं सदी का भारत, ये होती है आपकी फॉर्मेटिंग। अब इससे क्या होगा, भारत की राजनीतिक स्थिति, इसके बारे में बताना, 18वीं सदी के भारत की राजनीतिक स्थिति कैसी है, उसमें मुगलों की दशा, नए राज्यों का उदय, विदेशी आक्रमण, यूरोपीय कंपनियां, इन सब के बारे में कुछ ना कुछ लिखना है। फिर उस समय की आर्थिक स्थिति कैसी है, फिर उस समय की सामाजिक सांस्कृतिक स्थिति कैसी है, और उसका निष्कर्ष। यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो चार बड़े पैराग्राफ और छोटे छोटे ये पॉइंट।
अब सोचिए कि ये 50 शब्द आपके हैं, 50 नहीं तो 30-35 शब्द हैं, ठीक है ना। अब इसी को चाहो तो 50 शब्दों में लिख सकते हो, 150 शब्दों में लिख सकते हो, 250 शब्दों में लिख सकते हो और इस पर पूरी किताब भी लिख सकते हो, आपके ऊपर निर्भर करता है। और ध्यान रखना सारी चीजें आ जानी चाहिए। आप जब 50 शब्द में लिखोगे तो भी लिख जाएगा आंसर। 18वीं सदी का भारत 50 शब्द में लिखिए, 18वीं सदी का भारत 50 शब्द में, सिंपल सा। 18वीं सदी में देखा जाए तो राजनीतिक स्तर पर मुगलों का पतन, नए राज्यों का उदय हो रहा था। नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली जैसे लोगों का आक्रमण हुआ और अब नवीन यूरोपीय कंपनियां भारत में आईं। आर्थिक स्थिति उनकी अच्छी हो रही थी, विदेश व्यापार बढ़ रहा था। सामाजिक सांस्कृतिक स्थिति, सामाजिक स्थिति मिलीजुली है, क्योंकि एक तरफ पिछड़ापन भी है, जाति प्रथा भी है, ऊंच नीच का भेदभाव भी है और दूसरी तरफ हिंदू मुस्लिम एकता भी है। और सांस्कृतिक स्थिति में आपका अच्छा विकास हो रहा है। ये 50 शब्द में सारी बात आ जाएगी, कोई पॉइंट छूटेगा भी नहीं। और इसी को एक्सप्लेन करना है तो आप लिख सकते हैं पूरा का पूरा। इसमें अब आप डिपेंड करेगा कि आप कितने कितने शब्दों में इसको लिखेंगे। तो नेचुरल सी बात है कि राजनीतिक स्थिति के अंतर्गत आपका ज्यादा है, तो सोचिए आपको 30 से 40 शब्द 2 से 3 लाइन में आपको यह खत्म करना है। लगभग 30 से 40 शब्द में आपको यह खत्म करना है, 30 से 40 शब्द में इसको खत्म करना है और इसमें थोड़ा सा आपको टाइम ज्यादा देना है। लगभग मान के चलिए आपके 100 शब्दों के आसपास ये खत्म होगा। 100 शब्द निकाल लीजिए एवरेज, सवा दो सौ ढाई सौ के आसपास तभी होगा। उसमें 2 4 5 शब्द ऊपर नीचे हो जाएंगे। इस तरीके से डिवाइड करेंगे तभी आंसर बनेगा और सही सीक्वेंस में बनेगा, क्रम से बनेगा, पॉइंट फॉर्म में आ जाएगा। है कि नहीं? एवरीबॉडी समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? इसी को कहते हैं सिनॉप्सिस फॉर्मेटिंग। आप उत्तर लिखिए मत लिखिए, लेकिन इसको बनाना आ जाना चाहिए। क्वेश्चन देखते ही आपके दिमाग में फ्रेम बन जाना चाहिए कि मैं इस क्वेश्चन में कौन-कौन सी चीजें डालूंगा, किस तरीके से डालूंगा, कितनी डालूंगा। जितनी ज्यादा इस पर फोकस करेंगे आपका उत्तर उतना ही बेहतरीन होता चला जाएगा, उतना ही बेहतरीन होता चला जाएगा। मैं चाहता तो पूरा आंसर लिख करके आपको समझा सकता था, लेकिन मैं आपको अपना उत्तर लिखना नहीं सिखाना चाह रहा। मैं चाहता हूं आप अपना उत्तर लिखें, फॉर्मेटिंग में बताऊं कि इसमें क्या-क्या आएगा। धीरे-धीरे फिर आप भी बताना शुरू करेंगे और इस फॉर्मेटिंग को चाहे जैसे आप बताइए, इसी फॉर्मेटिंग पर यह बता सकते हैं कि लावारिस था, इसी फॉर्मेटिंग पर बता सकते हैं कि अंग्रेज ये इसको क्यों जीत लिए, आखिर अंग्रेज आए क्यों थे, क्यों उन्होंने जीता, कैसे जीता, यह भी इसी बता सकते हैं। कंटेंट तो यही है ना, यही है पूरा कंटेंट। आराम से लिख सकते हैं आप 18वीं सदी का भारत।
पर एक टिप्पणी लिखिए, इसका मतलब है कि हर चीज पर कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आपको लिखना है। और टिप्पणी का मतलब होता है कमेंट, कमेंट करना, राइट अ कमेंट। और कमेंट का मतलब क्या होता है? कमेंट का मतलब होता है पॉजिटिव नेगेटिव दोनों एस्पेक्ट्स। इसका मतलब है यहां की दोनों तरह की चीजें आपको लिखनी है। अर्थ समझ लीजिएगा, टिप्पणी का मतलब होता है पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी, दोनों चीजें। किनके बारे में? इन सारी चीजों के बारे में आपको बताना है। ओके, क्लियर हो गया एवरीबॉडी? कैसे कैसे करेंगे मैं अभी आपको बता दूंगा कि इसके अंतर्गत क्या क्या आएगा। तो आपका एक क्वेश्चन इसी तरीके से तैयार हो जाएगा। और अब इसके बारे में पढ़ना है, देखिए मुझे मेरे साथ टॉपिक चलना है तो आपको एक किताब उठानी पड़ेगी, या फिर आपकी जो क्लास चल रही है मॉडर्न इंडिया की क्लास आपकी, सोचिएगा StudyIQ चैनल पर ही आपको विरत सर की क्लास मिल जाएगी, उसके उसी चैप्टर को पढ़ लीजिए, यहां आ जाइए, यहां पर मेंस के answer_writing_practice कर दीजिए, हो जाएगा आपका। या फिर P2I batch में मैंने मॉडर्न इंडिया कराया हुआ है, जिन लोगों ने किया हुआ है उनको समझ में आ गया होगा, दोनों जगह से कर सकते हैं, या फिर बुक पढ़ के लिए आ जाइए, क्योंकि यहां पर हम फैक्चुअल नहीं पढ़ेंगे, कंसेप्चुअल पढ़ेंगे। ओके दोस्तों, ध्यान रखिएगा। और ये आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है जो कि बहुत जरूरी है कि हम लोगों का एक P2I batch evening 23 तारीख से स्टार्ट हो रहा है शाम को 6 बजे, यानी कि कल से। आज आज आपके पास और समय है, कल शाम को 6 बजे आप लोगों के साथ मैं रूबरू होऊंगा, जिसमें हम लोग P2I batch के नए बैच पर हम पूरा डिस्कशन करेंगे और कल से क्लास स्टार्ट होगी। और ये दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये बैच हिंदी में, इंग्लिश में और इंग्लिश तीनों लैंग्वेज में स्टार्ट हो रहे हैं। फीस में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है, सिर्फ सत्तर हज़ार थी जिसको उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखा गया है, लेकिन इसके लिए आपको कोड लगाना पड़ेगा एम के लाइव। और इस तरह से आप मेरे साथ कनेक्ट हो जाएंगे, मेरे साथ जुड़ जाएंगे, जिसके माध्यम से आपको पर्सनल गाइडेंस से लेकर के पर्सनल अटेंशन हर चीज़ आपको मिलना शुरू हो जाएगी। ठीक है ना, सब कुछ मिलेगा। यानी कि इसमें आपको मेंटरशिप, यानी एक मेंटर अलॉट कर दिया जाएगा, लेक्चर के नोट्स मिलेंगे, लाइव क्लासेस मिलेंगी, टेस्ट सीरीज, बुक्स और मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम। और इसमें हम जो वर्क कर रहे हैं वो 4 स्टेज में कर रहे हैं। पहला सोचिएगा, हम फाउंडेशन तैयार कर रहे हैं। दूसरा, प्रारंभिक परीक्षा पर जनवरी से ही फोकस करना शुरू कर देंगे, ठीक है ना। तीसरा, हम जून से लेकर के सितंबर तक मेंस पर फोकस करेंगे, मुख्य परीक्षा पर, जिसमें हम सोचिएगा स्पेशली मेंस रेजिडेंशियल प्रोग्राम रख रहे हैं, जिसमें आप लोग जो प्रारंभिक परीक्षा पास करेंगे उन लोगों के लिए सोचना, हम अपने प्रमाइस पर दिल्ली में आपको बुलाएंगे, यहीं पर रहना खाना संस्थान की तरफ से होगा, StudyIQ की तरफ से होगा। 4 महीने हम आपको फैकल्टी और मेंटर्स आपको प्रोवाइड कराएंगे जो आपके साथ दिन रात मेहनत करेंगे, आपसे मेहनत करवाएंगे, answer_writing करवाएंगे, एक एक चीज को कवर करवाएंगे और जैसा हम कर रहे हैं उसी तरीके से सारी प्रैक्टिस करवाएंगे।
समझ लीजिएगा, तब जाकर के आपको मेंस में अपीयर होने देंगे। और जो लोग नहीं कर पाएंगे उनके लिए 2025 का एक मौका और मिलेगा, यानी कि इस कोर्स की वैलिडिटी 2 साल है, ठीक है ना। तो जल्दी ज्वाइन करिए, कोड एम के लाइव। आज आज का दिन और है आपका, अंतिम दिन है, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए, आप लोगों के लिए बहुत फायदेमंद होने वाला है, ठीक है ना। Clear everybody? अब बात आती है कि 18वीं सदी का भारत, टिप्पणी मैंने बता दिया क्या क्या करना है, कैसे कैसे करना है, ठीक है। अब बात आती है कि आखिर उस समय की कंडीशन क्या थी। ध्यान रखिएगा, उस समय की कंडीशन राजनीतिक स्तर पर हम देखें तो मुगलों की दशा क्या है। यहां पर आपको लिखना आपको है, मैं लिख करके नहीं दिखा रहा हूं, मैं सिर्फ बता रहा हूं उत्तर लेखन करना कैसे है, किस तरीके से करना है। मुगलों की दशा यहीं पर देखेंगे तो 1707 में क्या हुआ, औरंगजेब की मृत्यु, और उसके बाद उत्तरवर्ती कैसे आए, मुगल आए। और उत्तरवर्ती मुगल शासक कैसे थे, ये कमजोर शासक थे, कमजोर थे। इनमें से कोई भी मुख्य मुगलों के समान शक्तिशाली नहीं था, कोई भी नहीं था, ठीक है ना। मुगलों की दशा में यहां पर गुटबंदी और बढ़ चुकी थी, गुटबंदी में में वृद्धि हुई थी, ध्यान रखना। गुटबंदी कौन कौन से, तूरानी गुट, ईरानी गुट, अफगानी गुट और हिंदुस्तानी गुट। यानी कि अब जो मुगल शासक हैं वो किसी ना किसी गुट के साथ जुड़े हुए हैं, यानी कि इनका जो दरबार है गुटबंदी का दरबार बन चुका है। इसका मतलब राजनीतिक स्तर पर यह कमजोर थे, ध्यान रखना। इसलिए मैंने कहा कमजोर थे, क्यों? क्योंकि राजनीतिक स्तर पर कमजोर है। और इसी कमजोरी का लाभ उठा करके सोचिए भारत में नए राज्यों का उदय हुआ। इसी कमजोरी का लाभ उठा करके भारत में नवीन राज्यों का उदय हुआ। सोचिएगा कौन कौन से नवीन राज्य हैं, यहीं पर देख लीजिएगा कौन कौन से। इसी में देखेंगे तो सबसे पहले जो मुगलों से अलग हुए बंगाल है, बंगाल मुर्शिद कुली खां, इसने अपना नया राज्य बनाया। अवध शहादत खां, हैदराबाद निजाम ने खड़ा किया, और ये सब एक ही समय में हुए, ठीक है ना। ये तो तीन राज्य हैं जो इसके साथ खड़े हुए थे, इसी से अलग होकर के बने थे। अब इनके अलावा कौन-कौन से थे? इनके अलावा थे आपके मैसूर, हैदर अली और टीपू, इन्होंने इससे विकसित किया, ठीक है ना। इसके अलावा था कर्नाटक, कर्नाटक में नवाब हैं, ठीक है ना। इसके अलावा हैं आपके मराठा, मराठों को फिर से खड़ा किया किसने? पेशवाओं ने। इसके अलावा सिख हैं, राजा रंजीत सिंह, राजा रंजीत सिंह, ठीक है ना। राजपूत हैं जो इस समय खड़े हुए। राजपूतों में देखा जाए तो कछवाहा राजपूत विशेष तौर पर, राजा जय सिंह, राजा जय सिंह। इसके अलावा और भी छोटे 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 कई सारे राज्य थे, जैसे रोहेलखंड, बंगस पठान, ठीक है ना। तमिलनाडु में चले जाइए, साउथ में चले जाइए, केरल में, ठीक है ना, त्रावणकोर, वो राज्य हुए, भरतपुर राज्य है। सोचिएगा, ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे अन्य राज्य भी हुए, अन्य राज्य। अब इनका क्या करना है, इनको केवल एक पैराग्राफ में इनको कॉमा करके इन नवीन राज्यों का उदय हुआ, जैसे शब्द पूछे जाए उतना इनकी व्याख्या करनी है, लेकिन इतना आपको बताना है कि ये मुगलों से अलग हट करके बने थे, ये स्वतंत्र राज्य गठित हुए थे। इसमें भरतपुर भी है, त्रावणकोर भी है, रोहिलखंड भी है, ये अन्य राज्यों में आ गए। इस तरीके से देखा जाए तो हम क्या कह सकते हैं, नवीन राज्यों का उदय, ये मुगलों के उत्तरवर्ती या मुगलों के नए राज्य के तौर पर उभर के सामने आए। मुगल शक्ति कमजोर होने के बाद नवीन राज्यों का उदय हुआ, स्वतंत्र राज्य के रूप में गठित हुए, ये ध्यान रखना। और इस तरीके से जब ये गठित हुए तो नवीन राज्यों के गठन ने क्या कर दिया, मुगलों को कमजोर कर दिया। मुगलों को क्या किया, और कमजोर किया। मुगल पहले ही कमजोर थे क्योंकि ये गुटों के की राजनीति में आ गए थे, ठीक है ना। इन राज्यों ने इनको और कमजोर कर दिया, राजनीतिक रूप से भी, आर्थिक रूप से भी। क्यों? क्यों इन्होंने अपने अपने क्षेत्र पर कब्जा कर लिया, यानी एक तरीके से वहां की आर्थिक स्थिति को इन्होंने कंट्रोल कर लिया। और जो मुगलों को जो राजस्व आ सकता था बड़े स्तर पर, वो बंद हो गया, बहुत कम मिल रहा है। बंगाल, हैदराबाद, अवध, सोचिए ये आपको वार्षिक नजराना तो दे रहे हैं, लेकिन अन्य कोई सुविधाएं इनको नहीं मिल पा रही। इसी समय सोचिए, इसी के वजह से इसी समय सोचिए दो आक्रमण और हुए, दो महत्वपूर्ण आक्रमण हुए। एक पहला नादिर शाह का आक्रमण।
आपका सत्रह सौ उनतालीस में, और दूसरा है अब्दाली का आक्रमण, अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण सत्रह सौ इकसठ में, पानीपत का युद्ध, पानीपत थर्ड युद्ध, और ये करनाल का युद्ध, बैटल ऑफ करनाल, और ये पानीपत का युद्ध। सोचिएगा इन दोनों ने, सोचिए कि जो किया वो आपको पता है। सोचिए नादिर शाह ने पूरी दिल्ली को लूटा और उसकी अर्थव्यवस्था को और वहां की सेना को पूरी तरह बर्बाद करके चला गया, यानी मुगलों को और कमजोर करके चला गया। अब्दाली ने न केवल दिल्ली को लूटा बल्कि मराठों को कमजोर करके चला गया। सोचिएगा, इसने दिल्ली को कमजोर किया, इसने मराठों को कमजोर कर दिया। जो मराठे मुगलों को, मुगलों की सत्ता को अपने हाथ में ले सकते थे, जिनके पास ताकत थी, सोचिएगा शेष रिक्त भागी। अगर सोचिए अब्दाली ने मराठों को न हराया होता, न मारा होता, तो दिल्ली पर कब्जा मराठों का होता, अंग्रेजों का नहीं होता। ये इसका आंसर है। यहीं से कैसे इसने कमजोर कर दिया, ठीक है ना। तीसरा चौथा आ जाइए इसी में। देखिए इसी तरह से थोड़े छोटे छोटे पॉइंट लिखने हैं, जितना आपको लिखना है दो सौ ढाई सौ शब्दों में लिखने की कोशिश करनी है। हर बात आनी भी चाहिए और कोई बात छूटनी भी नहीं चाहिए। इन्हीं बातों को क्रम से आपको लिखना है उत्तर में। अब कहोगे सर ढाई सौ शब्दों में हम कैसे लिख पाएंगे? बेटा यही तो आपको ही लिखना है। मॉडल आंसर मैं तो दे दूंगा, कल आपको दे दूंगा, कोई समस्या नहीं है लिखा हुआ, लेकिन उससे होगा क्या? आपको लिखना है। मैं आपको सिनॉप्सिस बनाऊंगा, एक एक चीज करवाऊंगा, आप लिखने की प्रैक्टिस करिए, बात समझिएगा, ठीक है ना। इसी समय क्या हो रही है, यूरोपीय कंपनियां आ रही हैं, यूरोपीय कंपनियां, और यूरोपीय कंपनियों में सोचिएगा एक फ्रांसीसी कंपनी और दूसरी आपकी ब्रिटिश कंपनी। कंपनी तो और भी हैं, लेकिन ये दो कंपनियां मुख्य हैं। सोचिएगा फ्रांसीसी कंपनी ने सोचिएगा हैदराबाद और कर्नाटक पर कब्जा किया, कर्नाटक पर नियंत्रण किया एक प्रकार से। और ब्रिटिश कंपनी ने कहां पर कब्जा किया? बंगाल पर नियंत्रण। और सोचिए इसमें ब्रिटिश कंपनी ज्यादा सफल हो गई, ज्यादा सफल रही। क्यों रही? क्योंकि पूरे उस समय सोचिएगा भारत के व्यापार का साठ प्रतिशत से ज्यादा भाग बंगाल से होता था होता था। बंगाल उस समय सोचिएगा सबसे धनी प्रांत था, धनी प्रांत था। और सोचिए जब बंगाल इनके कब्जे में आ गया तो फ्रांसीसी तो फिर कब्जे में आए ही नहीं। तीसरी सबसे बड़ी चीज एक और समझ लीजिए इसी में, फ्रांसीसी कंपनी एक सरकारी कंपनी है और ब्रिटिश कंपनी एक निजी कंपनी, और निजी कंपनी जितनी एग्रेसिव हो सकती है वो सरकारी नहीं हो सकती, इसलिए ब्रिटिश कंपनी अंततः जीती। सोचिएगा ये जीत गई किस युद्ध में, सोचना किस युद्ध में हराया था, वांडीवास का युद्ध। युद्ध में फ्रांसीसी कंपनी को हराया, को हराकर भारत पर नियंत्रण कर लिया। अगर सोचिए कि वांडीवास के युद्ध में फ्रांसीसी कंपनी ना हारती तो सोचना, तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जीतती नहीं, तो ये खत्म थी। तो फिर भारत का शासक कौन बनता, फ्रांसीसी कंपनी या फिर जैसा चल रहा था वैसा चलता रहता। यानी कि एक तरीके से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, सोचिए अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को कमजोर कर दिया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने यूरोपीय कंपनियों को भगा दिया, और ऐसे में ब्रिटिश कंपनी अपने आप में एक शक्तिशाली कंपनी बनकर उभरी और उसने पूरे भारत पर कब्जा कर लिया एक एक करके। ध्यान रखना, अब निजी कंपनी है, इसी ने हर तरह के नीति अपनाई। नीति कौन कौन सी? साम, दाम, दंड, भेद। इस नीति के द्वारा भारत पर नियंत्रण किया, भारत पर नियंत्रण। क्लियर हो गया एवरीबॉडी? अब कहोगे सर इतनी सारी बातें एक क्वेश्चन में लिखेंगे कैसे? देखिए लिखना आपको है, मैं डिटेल में बताने की कोशिश मैं कर रहा हूं, आपको ये छांटना है कि इतनी सारी बातों को एक क्वेश्चन में लिखें कैसे। यही तो आपकी मेहनत है। बहुत कम शब्दों में कर सकते हैं इसी को। इतनी बात जो लिखी है ना, मैं समझाने के लिए ज्यादा है, लेकिन मैं बहुत छोटे से पॉइंट में भी इसको खत्म कर सकता हूं। यूरोपीय कंपनियों में केवल ब्रिटिश कंपनी ही सफल रही, क्योंकि उसने दक्षिण भारत के बजाय बंगाल पर नियंत्रण किया, जो कि कुल व्यापार का साठ प्रतिशत यहां से निर्धारित करता था और सबसे धनी प्रांत था। और उसने साम दाम दंड भेदी की नीति के माध्यम से यूरोपीय कंपनियों को भी हराया, भारतीय राज्यों पर कब्जा भी किया। दो लाइन में खत्म हो गया। अगर जो मैं बोल रहा हूं उसी को सुन सुन कर लिख लेंगे ना तो भी काम हो जाएगा।
समझिएगा। तो यूरोपीय कंपनियों में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे जीत गई? देखिए, वो भी आधुनिक विचारों से युक्त है, ये भी आधुनिक विचारों से युक्त है, लेकिन ये निजी क्षेत्र की कंपनी है जिसका उद्देश्य है एनी how जीतना है, एट एनी कॉस्ट, शाम दाम दंड भेद, बाय हुक और बाय क्रुक, कैसे भी जीतना है, तो वो जीतेगी। उसने प्लान ही बनाया था। क्लियर हो गया? तो ये है इस समय की राजनीतिक स्थिति। अब बात आती है कि इस समय की आर्थिक स्थिति कैसी है। और सोचिए ये सारी बातें आपको, सारे टॉपिक सोचिए कितने पॉइंट में लिखने हैं, मुश्किल से सौ शब्दों में लिखने हैं। इसलिए जरूरी नहीं है कि जो मैंने लिखा है वो हर चीज इसमें आ जाए, जरूरी नहीं है कि बांडीवास का युद्ध भी इसमें आ जाए। हो सकता है कि आपका आ भी जाए। अब देखना यह है कि आप कैसे लिखते हैं, कितने तरीके से लिखते हैं, कैसे चार्ट बनाते हैं, या सीधे सीधे लिखते हैं। आप लिखिए, पहली बार लिखने की कोशिश तो करिए, डिटेल एनालिसिस तो मैं कर ही रहा हूं, ठीक है ना, क्लियर। अब बात आती है कि इस समय की आर्थिक स्थिति कैसी है। ध्यान रखना, 18वीं सदी की आर्थिक स्थिति ध्यान रखना। आर्थिक स्थिति अगर हम कहें तो बहुत अच्छी भी है और बहुत अच्छी नहीं भी है, दोनों तरह की चीजें ध्यान रखना। आर्थिक स्थिति ध्यान रखिएगा, ग्रामीण आत्मनिर्भरता और कृषि अर्थव्यवस्था पर आधारित है, आधारित। ग्रामीण और शहरी उद्योग, ग्रामीण एवं शहरी उद्योग चल रहे हैं, ध्यान रखना, ग्रामीण भी और शहरी उद्योग भी। शहरी उद्योग क्यों चल रहे हैं? क्योंकि यह राजनीतिक व्यवस्था के कारण चल रहे हैं, राजनीतिक व्यवस्था के कारण। और ग्रामीण उद्योग क्यों चल रहे हैं? ये व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के कारण, क्योंकि विदेश में इनकी मांग ज्यादा है, विदेश में इनकी मांग ज्यादा है। आखिर यूरोपीय कंपनियां आई क्यों थी? इसी के लिए आई, आई थी। इसलिए ग्रामीण उद्योग आत्मनिर्भर थे, अच्छा चल रहा था, कोई समस्या थी नहीं। इसलिए इस क्षेत्र समय देखेंगे तो कई प्रमुख, कई प्रमुख शहरों का विकास हुआ था, शहरी केंद्रों का विकास इस समय में। और कई शहरी प्रमुख केंद्र कौन-कौन से हैं? कोलकाता, मुर्शिदाबाद, ढाका, ध्यान रखना। इधर आ जाइए तो लखनऊ, फैजाबाद, ये भी व्यापार का केंद्र बने हुए थे, गोरखपुर। दक्षिण में चले जाइए तो मछलीपट्टनम, हैदराबाद, समझिएगा हैदराबाद वगैरह जो हैं ये सब आपके इस समय विकसित हुए थे। ये सब के सब इस समय व्यापार के केंद्र के रूप में विकसित हुए हैं, सबका विकास हो रहा है आर्थिक स्थिति पे, ठीक है ना। यानी कि कृषि ठीक ठाक है, बढ़िया है, और लोगों के ग्रामीण उद्योग ठीक ठाक है, लोगों की आर्थिक स्थिति ठीक ठाक है, व्यापार वाणिज्य अच्छा है। यानी कि हम कुल मिला के कह सकते हैं कि इस समय में आपके कृषि कैसी है, उन्नत अवस्था में है, ठीक है ना। उद्योग दोनों तरह के चल रहे हैं, नगरीय उद्योग भी और ग्रामीण उद्योग भी, दोनों अच्छे हैं। और तीसरा व्यापार, व्यापार खासकर अंतरराष्ट्रीय व्यापार बढ़ा है। व्यापार में क्या हुई है, वृद्धि हुई है। इस तरीके से यहाँ की आर्थिक स्थिति जो है कुल मिलाकर के ठीक ठाक है, ठीक है ना। लेकिन व्यवस्था सामंती है, इसलिए इसका उपयोग शहरी बड़े-बड़े उद्योगों में संगठित उद्योग नहीं है। ध्यान रखना कैसे हैं, ये दोनों के दोनों असंगठित उद्योग हैं, असंगठित उद्योग हैं, ये संगठित नहीं है। क्यों? क्योंकि यह सामंती व्यवस्था नहीं है, सामंती व्यवस्था है इस वजह से। इस समय ध्यान रखना, आर्थिक स्थिति में देखा जाए तो यहां पर कोई भी मध्य वर्ग नहीं है, यूरोप की तरह व्यापारी वर्ग नहीं है। मध्य वर्ग यानी कि विकसित व्यापारिक और पूंजीपति वर्ग नहीं है। ध्यान रखना, यहां पर व्यापारिक या पूंजीपति वर्ग नहीं है यूरोप की तरह, इसलिए यहां पर व्यापार जो है यूरोपीय कंपनियों के हाथ में है, कुछ एक व्यापारियों के हाथ में है, अरबी व्यापारियों के हाथ में है, कुछ भारतीय व्यापारियों के हाथ में है और मूलतः यूरोपीय कंपनियों के हाथ में है। भारत का अपना कोई भी संगठित वर्ग नहीं है जिसने पूरे भारत को अपने व्यापारिक एकाधिपत्य में ले रखा हो। यह हमारे यहां की सबसे बड़ी समस्या थी।
यूरोप में सोचिएगा, हर देश में अपने यहाँ के अपने अपने देश के अपने अपने पूंजीपति और व्यापारिक वर्ग है। हमारे यहाँ कोई है ही नहीं, क्योंकि इन सामंतों ने, इन राजाओं ने किसी चीज को बढ़ावा ही नहीं दे पाए। ये समझ लीजिएगा, ये आर्थिक स्थिति की समय में चर्चा है। अब बात कहोगे सर इसको भी हम 50 शब्द में, 30 शब्द में, 40 शब्द में कैसे लिखें? बस जितना मैंने ये बताया है इतना ही लिखना है। ये तो मैंने समझाने के लिए लिखा है, आपको सिर्फ इतना लिखना है इतने शब्दों में। 18वीं सदी के आर्थिक स्थिति में देखें तो कृषि उन्नत अवस्था में थी, उद्योग नगरीय और ग्रामीण असंगठित तौर पर विकसित थे और व्यापार, अंतरराष्ट्रीय व्यापार में खूब वृद्धि हो रही थी। लेकिन भारत में यूरोप की तरह यह नहीं था। क्लियर है? बस इतना लिखना है। ये मैंने आपको क्रक्स बना दिया है, बाकी ये समझाने के लिए है क्या क्या हुआ था। जरूरी नहीं है कि उसमें शहरी केंद्रों की चर्चा करें, जरूरी नहीं है कि इसमें राजनीतिक व्यवस्था या अन्य चीजों को इसमें लिखने की कोशिश करें। शब्द जब कम होते हैं तो कुछ गैर जरूरी चीजों को हटाना पड़ता है, जो मैंने कहा जरूरी चीजें छूट ना जाएं और गैर जरूरी चीजें जुड़ ना जाएं। अब इसमें क्या है, हमने आर्थिक स्थिति में तीन ही चीजें होती हैं, कृषि, उद्योग और व्यापार। तीनों चीजों की हमने चर्चा कर दी, इवन मध्य वर्ग भी लिख दिया। और क्या चाहिए 30 शब्द में, 40 शब्द में? भाई सारी बात लिख तो दी है, इतना ही लिखना है, ठीक है ना। अब आते हैं इसके बाद में यहां की सामाजिक सांस्कृतिक स्थिति कैसी है। सामाजिक स्थिति, सामाजिक स्थिति देखा जाए तो हिंदू मुस्लिम एकता है, हिंदू मुस्लिम एकता बढ़ रही है। कैसे बढ़ रही है? क्योंकि शासक जो वर्ग है वो सभी को नियुक्तियां दे रहा है, सभी की नियुक्ति कर रहा है, सभी की नियुक्ति। चाहे अकबर से लेकर के अब तक देखा जाए तो सभी वर्ग के लोग, राजा सोचिए राजा जयसिंह हैं, उनको भी मौका मिला हुआ है, ठीक है ना। मराठे हैं, वो भी नौकरी कर रहे हैं। यानी कि प्रत्येक शासक अपने यहां बिना किसी भेदभाव के सबको मौका दे रहा है, प्रत्येक शासक वर्ग, सभी की नियुक्ति। इसलिए हिंदू मुस्लिम का कोई भेदभाव यहां पर ज्यादा नहीं है। मिश्रित प्रकार की सारी, सारी जो चीजें हैं वो बढ़ रही हैं, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। ये हो गया सामाजिक इस पर। लेकिन यहां पर एक सीमा भी है। वो सीमा क्या है? सीमा ये है कि यहां पर सामाजिक तनाव भी है। कैसा तनाव है? क्योंकि यहां पर भेदभाव है, ऊंच नीच का, जाति प्रथा का।
ठीक ना, ऊंच नीच जाति प्रथा का, ठीक ना, ये है, ध्यान रखिएगा, ये तनाव है और इसी वजह से सोचिए निम्न वर्ग की स्थिति खराब है। ध्यान रखना, यहां निम्न वर्ग की स्थिति खराब है और यही खराब स्थिति आपने देखी होगी जब आधुनिक भारत में होता है तो निम्न जाति आंदोलन शुरू होते हैं, इसी वजह से, इसी वजह से होते हैं। और हिंदू मुस्लिम एकता अठारह सौ सत्तावन में आप देखते ही देखते हैं, वहां कोई भेदभाव नहीं था। ये सारी चीजें सांस्कृतिक स्तर पर देखा जाए तो सांस्कृतिक स्तर पर लगातार विकास हो रहा है, विकास चाहे वो ध्यान रखिएगा संगीत हो, ठीक है ना, नृत्य कला हो या गायन कला हो, सभी का विकास हो रहा है, सभी का विकास इस पीरियड में काफी अच्छे से हुआ है। लेकिन विज्ञान का बहुत अधिक विकास नहीं हुआ, मैंने पहले ही कहा, क्योंकि यह सामंती व्यवस्था है, ठीक है ना। तो ये आज का पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया। और कल जो हम डिस्कस करेंगे वो क्वेश्चन आपका है ही है कि इस लावारिस जागीर के शेष रिक्त भागी अंग्रेज कैसे हुए। तो आज का पहला क्वेश्चन आप लोग लिख सकते हैं, समझ सकते हैं दोस्तों, इस चीज को आप समझ लीजिएगा और लिख करके मुझे दिखाने की कोशिश कीजिए। एम के लाइव कोड, ये मेरा टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और मेल आईडी है और ये मेरा ये रहा, आप लिख के दिखाइए। कल इसका मॉडल आंसर भी आपको दे दूंगा और साथ के साथ अगले क्वेश्चन को हम लोग और तैयार करेंगे कि आखिर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ही क्यों जीती और क्या कंडीशन थी कि वही जीती, ठीक है ना। एक दिन में एक क्वेश्चन एक टॉपिक ढंग से कवर करते जाइए और इसी को और पढ़ना हो तो वहां से पढ़ सकते हैं, आपके पास किताब है, कंटेंट है, ठीक है ना। चलिए, all the best, have a nice day all of you dear.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.